Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So एक कोर्स, न्यू कोर्स लॉन्च के बारे में मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुकी हूँ already that on fifth of September we are launching a new course with regard to IGNOU MA sociology. IGNOU MA sociology के रिगार्डिंग हम एक नया कोर्स लॉन्च करने वाले हैं जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं डिटेल्ड कंसेप्ट की। अभी तक मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक के कोर्स जो है वो प्रोवाइड करती थी, वो ऐप पे ऑलरेडी अवेलेबल है, यू कैन वॉच दैट। उसमें हर यूनिट के आपको unit wise I will not say, important topic on the basis of the previous year question already वहाँ पे प्रेजेंट है। कंबाइंड वे में फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का कोर्स वहाँ पे है। यहाँ पे मैं जो आपका कोर्स लाने वाली हूँ मैं सब्जेक्ट वाइज लाने वाली हूँ, like M S O four, M S O two, M S O one, Hindi medium, English medium, इस तरीके से आपके कोर्स रहने वाले हैं। रिस्पेक्टिव कोर्स जो जिस स्टूडेंट को जिस भी सब्जेक्ट में परेशानी हो रही है ताकि वो सिर्फ उसी सब्जेक्ट का कोर्स खरीदे। कंबाइंड कोर्स में क्या होता है, कई बार किसी को दो ही सब्जेक्ट चाहिए तो वहाँ पे अननेसेसरी आपका टाइम और मनी जो बर्डन है वो आपके ऊपर ना आए। दैट्स वाई इसको मैं सब्जेक्ट वाइज लॉन्च करूँगी, राइट right? अब इस कोर्स का स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, why I name this lecture as a demo lecture. देखिए मैं बहुत डिटेल में समझा नहीं रही हूँ बिकॉज मेरा समझाने का तरीका ऑलरेडी यूट्यूब पे मल्टीपल वीडियोस में आपके पास प्रेजेंट है। मैंने IGNOU MA की बहुत, मतलब सारी वीडियोस IGNOU MA की इतनी सारी वहाँ पे प्रेजेंट है, तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से चीज़ों को पढ़ाती हूँ और समझाती हूँ, और देन आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि हमें ये कोर्स को ज्वाइन करना है, एनरोल करना है या नहीं करना है। द अल्टीमेट पर्पज इज कि यहाँ पे जैसे हम बात कर रहे हैं MSO-004 की, sociology ऑफ इंडिया की, भारत के समाजशास्त्र के बारे में, तो इसकी जितनी भी यूनिट है इस वे में हम इसको आगे फर्दर स्टडी करेंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं ब्लॉक फर्स्ट की यूनिट वन है sociolo-, social background of the emergence of sociology of India. अब यहाँ पे इमरजेंस की बात कर रहा है किसकी, sociology की, लेकिन कहाँ पे, इंडिया में। बाहर जो इमर्ज हुआ उसके कारण तो French revolution, industrial revolution, commercial revolution, enlightenment, ये सब थे। अगर आपने बेसिक पढ़ा है तो राइट, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, उसे भूल जाइए अभी। यहाँ पे इंडिया में ये कैसे इमर्ज हुआ, बाहर तो आप देखेंगे अगस्त कॉम्ट की वजह से 1839 में ये सब्जेक्ट एक प्रोफेशनल सब्जेक्ट की तरह उभर के आया। इंडिया में क्या ये 1839 में आ गया था? तो द आंसर इज नो। हालांकि इंडिया में sociology या सोसाइटी एग्जिस्ट करती थी, कब से एग्जिस्ट कर रही है सोसाइटी, तो जहां लोग हैं वहां सोसाइटी होगी, और सोसाइटी है तो उनसे रिलेटेड चीज़ों की स्टडी तो चलती ही है। लेकिन एज अ सब्जेक्ट के फॉर्म में ये बहुत बाद में इमर्ज हुआ है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन इस चैप्टर में अभी डायरेक्ट इमरजेंस पे ना जाके वो बता रहा है कि इमरजेंस का बैकग्राउंड क्या था, यहाँ पे इंडियन सोसाइटी में क्या चीज़ें चल रही थी जिस वजह से ये एक जो सब्जेक्ट था sociology ये इमर्ज होके आया। तो यहाँ पे हम उस बैकग्राउंड की बात करेंगे। इस यूनिट में you will see the introduction part, ये एग्जैक्टली है क्या, historical roots of Indian sociology, कहाँ से ये इवॉल्व हुआ, क्या इंडिया की हिस्ट्री थी सोसाइटी की, हेरिटेज स्कूल ऑफ थॉट, मतलब अलग-अलग स्कूल ऑफ थॉट होते हैं टू स्टडी समथिंग, तो हेरिटेज स्कूल ऑफ थॉट पढ़ेंगे। सोशियोग्राफी का मतलब क्या है, classical and urban Persian account में, ब्रिटिश रूल के टाइम पे सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी, वो हम यहाँ पे देखेंगे। वेस्टर्नर्स, देखिए ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है 1.6, क्योंकि मल्टीपल एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। ये मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक में कवर भी कराया है that the major approaches of the westerns to study Indian society, वो किस वे में हमारी सोसाइटी को स्टडी कर रहे थे। मल्टीपल टाइम ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। Then official view of the British regarding caste and tribe, जो ब्रिटिशर थे वो इंडिया की कास्ट एंड ट्राइब के बारे में क्या उनके व्यू पॉइंट थे। एसोसिएशन जो थी वो किस तरीके से ग्रो कर रही थी सोशल इंक्वायरी के लिए, कि सोसाइटी की इंक्वायरी होनी चाहिए। जैसे इंडिया में ब्रिटिशर ने कास्ट बेस्ड सेंसस कराया था, राइट, कास्ट बेस्ड सेंसस कराया था टू नो कि किस कास्ट के कितने लोग हैं, तो ये चीज़ सोशल इंक्वायरी थी एक तरीके की ये। फिर इंडिया के इंटेलेक्ट जो पीपल थे, इंटेलेक्चुअल्स पीपल थे, उनका क्या रिएक्शन था फॉर this. SOCIOLOGY की बिगिनिंग, बिल्कुल शुरुआती stage, and then sociology and independent India, ये सब इस तरीके से ये यूनिट आपकी प्रोसीड करेगी। यूनिट 1 में ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस की जाएँगी। यहाँ पे इमरजेंस के कारण की बात नहीं है, यहाँ पे सीधा सीधा जी एस घुरे के बारे में कहानी नहीं बताई गई है कि वो फादर ऑफ इंडियन SOCIOLOGY थे, उनके क्या कॉन्ट्रीब्यूशन थे, वो कास्ट को लेके क्या सोचते थे। नो, इंडिया के क्लासिकल थिंकर, जैसे कि मैं नॉर्मल अगर क्लासिकल थिंकर की बात करूँ SOCIOLOGY की, तो आप देखते हो अगस्त कॉम्ट क्लासिकल थिंकर में आते हैं, स्पेंसर क्लासिकल थिंकर में आते हैं, कार्ल मार्क्स क्लासिकल थिंकर में आते हैं, right, Max Weber classical thinker में आते हैं। तो ये सब क्या कहलाते हैं, ये सब क्लासिकल, एमाइल दुर्खीम क्लासिकल थिंकर में आते हैं। लेकिन ये तो, अ, बाहर के थिंकर है ना, यहाँ पे इंडिया की बात हो रही है। तो ऐसे ही इंडिया में we have the name G S Ghurye, जो फादर ऑफ इंडियन SOCIOLOGY भी कहलाते हैं। क्यों ये आगे हम पढ़ेंगे। We have the name M N Srinivas, Irawati Karve, ऐसे बहुत सारे नाम हमारे पास प्रेजेंट हैं जो हम इंडियन सोशोलॉजिस्ट के बारे में भी जिक्र करेंगे इस पूरे सब्जेक्ट में। तो एक इंटरेस्टिंग सी जर्नी रहने वाली है। Even I am excited for these course की, मतलब बहुत टाइम से था मुझे भी, मैं भी अपने आप को मौका नहीं दे पा रही थी इस चीज़ का, बाय फियरिंग कि मैं कंप्लीट करा पाऊँगी या नहीं, how the things will work, पता नहीं क्या रहेगा। बट ये सब जिम्मेदारी कंधों पे लेंगे तो पूरी करने की कोशिश करेंगे, और आप लोगों का सपोर्ट रहेगा, आप लोगों का कॉपरेशन रहेगा, तो बिल्कुल इसको एक सक्सेसफुल कंप्लीट हम कोर्स, अ, फॉर्म में इसको चीज़ों को जल्दी जल्दी कवर करेंगे। मैंने पहले भी बताया था मैं एक साथ 10 के 10 कोर्स स्टार्ट नहीं करूंगी, अदरवाइज मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा और बहुत पैनिक की सिचुएशन हो जाएगी कि मैं क्या स्टार्ट करूं क्या ख़त्म करूं। तो MSO-4 के रिगार्डिंग तो फॉर श्योर कोर्स आने वाला है फिफ्थ ऑफ सितंबर को, ऐप पे अवेलेबल हो जाएगा ये कोर्स, राइट। बाकी आप लोग मुझे बताएंगे what subject you want me to cover, कि आपको क्या चाहिए कि मैं कौन-कौन से और सब्जेक्ट पे कोर्स क्रिएट करूं जिसमें आपको ज़्यादा डिफिकल्टी लगती हो, जो आपको परेशानी के लग रहे हैं, तो आप मुझे वो बता सकते हैं, मैं प्लान करूंगी कि मैं उसके कोर्स को भी लॉन्च करूं। सो या अपकमिंग क्लासेस में हम लोग स्टार्ट करेंगे इसके इंट्रोडक्शन पार्ट से, इसके historical roots of Indian SOCIOLOGY वाले पार्ट से, and then heritage school of thought of India, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे आगे प्रॉपर वर्ड बाय वर्ड देखने वाले हैं। अच्छा, बीच बीच में मैं इस सेशन में जो आपका मैं ये पेड, अ, कोर्स रखूंगी, तो मैं यूट्यूब पे बीच बीच में एक, अ, आपका वीडियोस भी लाऊँगी कि how to write a proper answer. अब ये कहानी पढ़ ली मैम, एग्जाम में तो 20 नंबर का लिखना है, वर्ड लिमिट लिमिटेड है, कैसे करेंगे क्या करेंगे, ये तो बड़ा दिमाग में पजल हो रहा है। तो बाकी और भी मैंने आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में वीडियोस दे रखी हैं, कंटेंट दे रखा है, सो वो चीज़ भी आप लोग थोड़ा बहुत हेल्प लेके कवर कर सकते हैं। बट हाँ, हम डिटेल में प्रोसीड करेंगे, word by word, line by line, detail में समझाऊंगी क्या कहानी है, क्या बैकग्राउंड है, कैसे आपको प्रोसीड करना है आगे। तो होप ये सीरीज़ हेल्प करेगी। I am very positive about this series और अबाउट दिस कोर्स. और जिस तरीके से बाकी इंपॉर्टेंट टॉपिक वाले कोर्स को आप लोगों का प्यार मिला है, सपोर्ट मिला है, आप लोगों को उससे बेनिफिट हुआ है, होप ये सीरीज़ भी आपको एक अच्छी सब्जेक्ट क्लैरिटी में हेल्प करे। बिकॉज इग्नू वाले बच्चे वही करते हैं, लास्ट मोमेंट पे पढ़ा, लिमिटेड पढ़ा, पूरा कंटेंट आया नहीं हमारे पास, जितना पढ़ा आगे चले गए हैं पढ़ के और उतनी नॉलेज अब है नहीं। ओपन से मास्टर कर लिया, आगे अगर पीएचडी परस्यू करनी है, नेट की तैयारी करनी है तो हमें डिटेल में पता ही नहीं है। बट अगर आप सोचिए खुद ये इतना <coughs> sorry first year and second year के आप सारे सब्जेक्ट अगर कर जाएंगे तो आपको नेट के लिए ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत ही नहीं है, आपका एक बहुत अच्छा कंटेंट बेस क्रिएट यहीं से हो जाएगा। Okay, so yeah that's all for this. Thank you everyone. Fifth of September को मिलते हैं प्रॉपर कोर्स के साथ। ऐप पे कोर्स लॉन्च होगा। ऐप आप लोग अगर अभी तक किसी ने भी ऐप डाउनलोड नहीं करी है तो आप लोग ऐप डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से चीज़ों को कवर कर सकते हैं।